आज हम आपसे कुछ ऐसी क्रिकी सवाल पूछेंगे जिसका जवाब शायद ही आप दे पाएं जी हाँ और आपको हम बता दें कि ऐसे कुशन्स आईस के इंटर्वियो में भी पूछे जाते हैं तो फिर आईए देखते हैं कि कितना IQ तेज है आपका हर पहली का जवाब देने के लिए आपको 5 सेकेट्स मिलेगे और देखते हैं कि आप कितने सही जवाब देते हैं नमबर वन ऐसी कौन सी चीज है जिसे पुरुष जीवन में एक बार करता है लेकिन महिलाएं बार बार करती है मांग में सिंदूर भरना नमबर टू आप अंधेरे कमरे में बंद हैं और आपके पास मुंबत्ती, लालटेन, स्टोब और माचिस की तीली भी है तो आप इसमें से सबसे पहले क्या जलाएंगे माचिस की तीली और क्या जलाएंगे सबसे पहले माचिस की तीली तो जलाएंगे ना फिर उसके बाद आप इन चीज़ों को जला पाएंगे दरसल इस सवाल का जवाब हर कोई जगड़ा बताता है लेकिन असली कारण शादी है जब शादी ही नहीं करोगे तो तलाग कहां से होगा नमबर फोर आदमी की कौन सी चीज़ है जो हमेशा बढ़ती रहती है इसका जवाब है उम्र नमबर फाइब इंटरनेट का मालिक कौन है जो व्यक्ति अपने घर में इंटरनेट लगवाले वही उसका मालिक होते है नमबर 6 एक औरत 1935 में पैदा हुई और 1935 में ही मर गई और फिर मरते वक्त उसकी उम्र सत्तर साल कैसे थी इसका जवाब है 1935 उसका रूम नमबर 1935 था क्योंकि वो 1935 में पैदा हुई तो 1935 क्या हुआ उसका कमरे का नमबर हुआ और 1935 में वो मर गई तो 1935 से सतर साल पहले आपा जाईए तब वो पैदा हुई होगी और पैदा कहा हुई थी एक कमरे में और उसका कमरे का नमबर क्या था 1935 नमबर सेवन एक बंद कमरे में एक इंसान पंखे से लटका मिला कमरे में पानी भरा है लेकिन कोई समान नहीं तो वो पंखे पे आखर लटका कैसे है इसका जवाब है बर्फ की सिल्ली पर चणकर बर्फ की सिल्ली उसने रखी और फिर उसने अपने आपको फासी लगाया और फिर धीरे धीरे वो बर्फ गल गई और इसली के साथ कमरे में पानी ही पानी हो गया नमर एट वो कौन सा देश है जहां आप नीली जीन्स बिलकुल नहीं बैन सकते है नॉर्थ कॉरिया नमर नाइम वो क्या है जो बाहर फ्री में और इस्पताल में पैसों से मिलती है इसका सही जवाब है ऑक्सीजन ऑक्सीजन हमें बाहर फ्री में मिलती है इस्पताल में जाते हैं तो हमें सेलेंडर का ऑक्सीजन का पैसा देना पड़ता है नमर टेन टेलिफोन के डाइलिंग पैट के सबी अंकों का गुड़ा करने पर हमें क्या अंक मिलेगा उसका सही आंसर है जीरो नमर 11 एक से सौ तक की गिंती की स्पैलिंग में ए अक्षर कितनी बार आता है एक बार भी नहीं तो आपने कितने सही जवाब दिये कमेंट्स में जरूर बताईएगा बिना किसी चीटिंग के जाते जाते इस चैनल को सब्सक्राइब भी करते जाएए ताकि हम आप से फिर दुबारा मिल सके हैं तैंक यू